So hello all, again I welcome you all in this video tutorial. So in this video we will try to understand that uh, how we can record GPS location for your uh, depot or your mill, right? So सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे हमने अपना FCI-WINGS App open किया हुआ है। यहाँ आपको आपका डिवीज़न का कोड यहाँ नज़र आ रहा है, उसके बाद यहाँ आपका डेजिग्नेशन, सपोज़, uh, ये यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को अपॉइंट किया है, अ, एक कमेटी बना के आपको नॉमिनेट किया है कि आपको जीपीएस लोकेशन रिकॉर्ड करनी है फॉर डिपो और, अ, मिल्स। तो देखते हैं किस तरीके से हम, अ, यहाँ पे जीपीएस आपका रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा इधर, so it's record GPS option, तो यहाँ आपको क्लिक करना है। उसके बाद फर्दर इस तरह से कुछ टैब आपके सामने नज़र आएगा। So record GPS for, suppose, uh, you are at depot first, सबसे पहले आप अपने डिपो पर हैं, सो डिपो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे choose your depot name, तो डिपो जो भी आपके रेस्पेक्टिव डिविजनल ऑफिस के अंदर डिपो है, आपको अपना डिव-, अ, डिपो सेलेक्ट करना है, right. Suppose it's Eluru, so I am selecting here F S D Eluru. तो एफ एस डी एलुरु हम यहाँ पे सेलेक्ट किया। उसके बाद व्यू पे क्लिक करते हैं। व्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देखेंगे कि कुछ, अ, जी पी एस ऑलरेडी रिकॉर्डेड हैं। So various G P S recorded G P S points are this. तो यहाँ आप देखेंगे कि एक जीपीएस रिकॉर्ड यहाँ पे, अ, ऑलरेडी अप्रूव्ड है। ये आपके Coordinates हैं, लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड, और ये already, uh, updated by Ravi and approved, approved by district admin, uh, ID, right. तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस, इस डिपो के जो Coordinates हैं ऑलरेडी रिकॉर्डेड हैं, बट आप एक से ज़्यादा Coordinates भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके बाद जो फाइनल एक्यूरेसी के हिसाब से जो फाइनल आपका जीपीएस Coordinate होगा वो डिस्ट्रिक्ट एडमिन अपने डिविजनल ऑफिस से बैठ के अप्रूव कर देंगे after cross verifying with Google Maps, right. तो सबसे पहले मैं आपको क्लिक करके बताता हूँ किस तरीके से आप यहाँ पे कैप्चर कर सकते हैं आपके जीपीएस। तो for this case it is already approve but no problem. यहाँ पे हम रिकॉर्ड करना सीख रहे हैं। सपोज यहाँ पे ब्लैंक शो हो रहा है आपके लॉगिन आईडी पे, it's not showing anything for you. तो यहाँ हम click here, uh, for, uh, capture GPS point यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो इस विंडो पे हम क्लिक करेंगे, राइट। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से Google Map आएगा। यहाँ आपको स्क्रीन पे अभी टच, सो आपके सामने ये Google Map एक खुल गया है। सबसे पहले तो आपको देखना है कि क्या आप सही लोकेशन पर हैं। तो सपोज मैं अपने डिपो के अंदर इस समय हूँ और उसके बाद यहाँ मुझे रेड पॉइंटर को देखना है। देखिए खुला तो यहाँ पे था, लेकिन हमें देखना है रेड पॉइंटर कहाँ पे है, क्योंकि red pointer is your accurate location. तो यहाँ मैं इसको थोड़ा जूम करके देखता हूँ कि क्या ये सही लोकेशन शो कर रहा है, right. It's showing the correct location. ये हमारा एक सेंट्रल वेयर हाउस कॉर्पोरेशन का, अ, वेयर हाउस है, डिपो है, ये, अ, एफ सी आई ने हायर किया हुआ है और it's C W C Bijnor, right. तो यहाँ एक्यूरेट लोकेशन शो हो रही है। अब एक ऑप्शन यहाँ नीचे नज़र आ रहा है, नीचे It's get your location. तो यहाँ क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे लोकेशन मिल जाएगी, बट बिफोर क्लिकिंग हेयर हमें सबसे पहले वेरीफाई करना है कि क्या हमारी लोकेशन एक्यूरेट है। तो for this case it's showing accurate location, आपको दिख रहा है ये एक डिपो का ऑफिस है, यहाँ हम बैठे हैं तो एक्यूरेट लोकेशन यहाँ पे नजर आ रही है। But suppose in your case accurate location नहीं आ रही है तो क्या करना है उसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, क्रॉस वेरीफाई करेंगे विद Google Maps. आपके फ़ोन में एंड्रॉयड फ़ोन है, यहाँ कुछ गूगल करके, Google Maps करके एक ऑप्शन होगा, आइकन होगा, मैप्स पे जाके सबसे पहले आप देखेंगे अपनी लोकेशन को। तो यहाँ कुछ इस तरीके से एक टैब होगी, यहाँ क्लिक करने के बाद आपको अपनी एग्जैक्ट लोकेशन आपको मिलने वाली है। तो यहाँ मैं क्लिक करता हूँ आपके सामने, राइट। तो इसको फिर जूम करके देखें क्या एक्यूरेट लोकेशन आ रही है, राइट। तो यहाँ आपकी एक्यूरेट लोकेशन शो हो रही है, that means Google map पर भी आपकी एक्यूरेट है इन माई केस, और आपके WINGS App पर भी एक्यूरेट लोकेशन शो हो रही है, राइट। अगर यहाँ भी एक्यूरेट लोकेशन शो नहीं होती है तो सेटिंग्स में जाएंगे। एक बार मैं आपको बता दूं कैसे आप एक्यूरेट लोकेशन ठीक कर सकते हैं अपनी। सेटिंग्स में सर्च में करेंगे आप लोकेशन, लोकेशन में एक लोकेशन ऑप्शन सर्च करेंगे या राइट। तो ये लोकेशन ऑप्शन जो है it should be in on position, right. तो ये अगर ऑफ है आपका तो यहाँ आप इसको ऑन कर लेंगे, राइट। अभी ये ऑफ हो गया, मैंने इसको ऑन कर लेता हूँ। तो टर्न ऑन लोकेशन, ये मैंने इसको ऑन कर लिया है, राइट। तो इस केस में ये सही है। उसके बाद एक और ऑप्शन है लोकेशन सर्विस। एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए यहाँ लोकेशन सर्विस पे क्लिक करना है, राइट। मैं क्लिक करके दिखाता हूँ, लोकेशन सर्विस पे क्लिक किया मैंने। उसके बाद आप देखेंगे लोकेशन सर्विस पे फिर यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है location, Google location accuracy, it's third option. तो गूगल लोकेशन एक्यूरेसी को आपको यहाँ पे ऑन करना है। अगर ये ऑफ पोजीशन में है, मेरे केस में यहाँ ऑन पोजीशन में, अगर आप ऑफ, ऑफ पोजीशन में है तो यहाँ पे इसको ऑन करना है, लाइक that. ऑन करने के बाद, इतनी सेटिंग करने के बाद आपको देखना है कि क्या आपके Google Maps में फिर से एक्यूरेट लोकेशन शो हो रही है नहीं। मेरे केस में तो ऑलरेडी शो हो रही थी, बट हाँ यहाँ करेक्ट लोकेशन शो हो रही है। दैट मीन्स Google Maps और जो हमारे WINGS का ऐप का मैप है वो करेक्ट लोकेशन शो हो रहा है। उसके बाद मैं क्लिक करूंगा गेट माई लोकेशन, राइट। तो सबसे नीचे का जो ऑप्शन है गेट माई लोकेशन, वहाँ हम क्लिक कर देंगे, राइट, सबसे नीचे। तो यहाँ मैंने क्लिक कर दिया गेट माई लोकेशन। तो उसके बाद आ रहा है the page H T T P F C I A R M S dot in says these coordinates has been recorded. So आपके ये सब कोऑर्डिनेट्स हैं जो रिकॉर्ड हो चुके हैं। ओके पे क्लिक करना है आपको, यहाँ मैं ओके पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आप देखेंगे कि नीचे आपके जो लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड कोऑर्डिनेट्स हैं वो यहाँ आ चुके हैं, राइट। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है। तो आप देखेंगे जो भी आपने अभी रिकॉर्ड किया है, राइट, वो यहाँ आपको शो होने लगा है।
और ये it will depend on the approval. अभी आपने रिकॉर्ड कर दिया है बट ये अप्रूव होगा, मैंने बताया डिस्ट्रिक्ट एडमिन से, राइट। तो ये आप देख रहे हो मैंने दो तीन यहाँ पे लोकेशंस रिकॉर्ड की हुई हैं already, recorded by me, recorded by me, right. अभी और भी लोकेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं, कैसे देखते हैं। एक से ज़्यादा हमें लोकेशन रिकॉर्ड करनी है, लाइक थ्री टू फोर। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट एडमिन का काम रहेगा जो एक्यूरेट पोजीशन है। अभी इस केस में तो सारी लोकेशन एक्यूरेट है, but in case by some latency problem और बाय एनी प्रॉब्लम जो नेटवर्क इशू है, किसी भी प्रॉब्लम से अगर एक्यूरेट लोकेशन नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है, दो तीन uh, यहाँ पे तीन चार कुछ लोकेशंस कैप्चर करनी है। एक बार मैं फिर से करता हूँ यहाँ पे, एक बार फिर से इसको लोड होने देते हैं। सबसे पहले ये इस तरह से कुछ अर्थ का आपको पूरा मैप दिखाई देगा, Google Map यहाँ पे, और उसको थोड़ा फिंगर से मूव करेंगे और देखेंगे हमारा रेड पॉइंटर कहाँ पर है। सपोज ये रेड पॉइंटर आपको थोड़ा सा गलत शो हो रहा है, फॉर सेक यहाँ शो हो रहा था ये, देखिए अभी ये क्या हुआ, कंपाउंड वॉल के बाहर शो हो रहा है, ठीक है। सपोज बाहर शो हो रहा है तो क्या करना है, किस तरीके से अंदर क्लिक कर सकते हैं आप इसको। सपोज मुझे यहाँ कहीं इसको लेके आना है पॉइंटर को, तो क्या करना है आपको, वन टाइम क्लिक करना है अंदर, रेड वाले जो मैंने सर्कल बनाया, वन टाइम क्लिक करके मैं आपको दिखाता हूँ लाइक लाइक दैट। तो यहाँ वन टाइम क्लिक करेंगे, जूम करेंगे तो आप देख रहे हैं कि ये हमारा लोकेशन अंदर अब गोडाउन के दिखाने लगा है। सो, अगर एक्यूरेसी इशू है तो आपको सेट करके पूरा अपने गोडाउन के अंदर ही जाके क्लिक करना है और उसके बाद नीचे लास्ट ऑप्शन जो है गेट माई लोकेशन पे क्लिक करना है। तो एक और आपके जीपीएस यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट्स रिकॉर्ड हो जाएंगे। सेव पे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं सक्सेसफुली एक और आपका ऊपर कोऑर्डिनेट्स जो है आ गए हैं, राइट। तो उसके बाद आपका काम यहाँ खत्म होता है, आपने थ्री टू फोर कोऑर्डिनेट्स ले लिए हैं। Now it's work, it's time to work on the finalising the GPS coordinate. तो उसके बाद डिस्ट्रिक्ट एडमिन का काम है कि क्या कौन से एक्यूरेट आपकी लोकेशन है जीपीएस कोऑर्डिनेट से उसको फाइनल करना और जो एक्यूरेट जीपीएस पॉइंट्स हैं उसको फाइनलाइज करना, राइट। तो वो वहाँ पे कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा, तो वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, या फिर नेक्स्ट वीडियो में और हम आगे डिटेल में कर लेंगे डिविजनल ऑफिस के पार्ट में। तो फिलहाल आपके केस में इतना ही, आपको समझ में आया कैसे हम एक्यूरेट पोजीशन को यहाँ पे कैप्चर कर सकते हैं। उसके बाद सपोज डिपो का काम हो चुका है आपके, उसके बाद आपको मिल, मिल के पास जाके रिकॉर्ड करना है। सो सबसे पहले मिल सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद crop year twenty three twenty four for this crop year, revenue district यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। सपोज आपकी ईस्ट गोदावरी की एक मिल है। उसके बाद सेक्टर सेलेक्ट करना है, बाय डिफ़ॉल्ट एक यहाँ पे कोवर, कोवरू डिवीज़न यहाँ पे है। उसके बाद मिल का नाम आपको सेलेक्ट करना है, suppose it's for sake Devi Satya rice industry यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद व्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ देखिए ऑलरेडी यहाँ पे आ, सब कुछ अप्रूव्ड है, राइट। लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं फिर से करता हूँ, आप सपोज मिल के अंदर हैं, यहाँ पे सेम प्रोसेस आएगा जैसे मैंने अभी आपको बताया, सेम प्रोसेस आएगा। तो यहाँ से आप अपने कोऑर्डिनेट्स को कैप्चर कर सकते हैं। So I hope this video is very helpful. अगर आप ये वीडियो पसंद आया, एक बार अपने डिपो का नाम यहाँ पे कमेंट्स में मेंशन करेंगे और अपना डेजिग्नेशन भी मेंशन करेंगे, जिससे हमें पता चल सके कि आप इंडिया के किस कोने से ये वीडियो को देख रहे हैं और this video is helpful और not, please जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। So thank you, thank you, have a good day.